Investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे KSOLVES India, जो कि आने वाले समय में एक पोटेंशियल मल्टीबैगर हो सकती है। कैसे, वो इस वीडियो के अंदर देखेंगे, क्या साइंस ऐसे मिले कि इसको मैंने इस लिस्ट में डाला है। फिलहाल अभी मार्केट कैपिटलाइजेशन वाइज देखो तो 545 CR की है। एक माइक्रो कैप थी, SME list के अंदर थी पहले। SME list एक वो लिस्ट होती है जिसके अंदर ऐसी कंपनियां होती हैं जिसको आपको लॉट के अंदर ट्रेड करना पड़ता है और वो माइक्रो कैप होती है। अगर उस लिस्ट से बाहर निकल के आती है कंपनी तो बेसिकली आप लोगों को मॉनिटर करना बनता है। क्यों? क्योंकि मतलब अगर कंपनी ग्रो कर रही है तभी उस लिस्ट से बाहर निकल के आएगी। और अगर इसके अंदर आप लोग देखो कंपनी के अंदर सेल्स ग्रोथ वगैरह, तो वो 103% के आसपास की है, जो कि मतलब एक समय पे इन्फोसिस और TCS की हुआ करती थी। तो अभी देखेंगे तो ग्रोथ स्टेज के अंदर ही है। तो अगर इसी हिसाब से मान लो कि 3-4 साल भी अगर ऐसे, 4 साल तो बहुत ज़्यादा हो गया, लेकिन अगर 2-3 साल भी अगर और ऐसे ग्रो करती है तो आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो कि कंपनी यहाँ पे आप लोग को ईजिली 100-200% 2 साल के अंदर या 3 साल के अंदर दे सकती है। तो एक कह सकते हो कि मल्टी बैगर पोटेंशियल है कंपनी के अंदर फिलहाल। Return on capital employed, return on equity वगैरह देखोगे तो कंपनी की काफी अच्छी है। स्टॉक की पी अभी इनके सेल्स ग्रोथ के हिसाब से देखो तो थोड़ी सी कम है, मतलब एक अच्छे खासे वैल्यूएशन पे मिल रही है कंपनी, क्योंकि अगर 100 की आप लोग की सेल्स ग्रोथ है तो उसके हिसाब से स्टॉक की पी भी बढ़ सकती है। क्योंकि अगर यहाँ पे अगर हम लोग एक्सपेक्टेशन भी लगाया जाए तो आने वाले सालों में कंपनी काफी तेजी से ग्रो करेगी। और यहाँ पे नेट प्रॉफिट मार्जिन देखोगे तो प्रॉफिट मार्जिन में कंपनी अच्छा खासा कमा रही है। CAGR growth देखोगे तो कंपनी 277% से कंपाउंडेड एनुअली ग्रो कर रही है। यहाँ पे डेट और रिजर्व्स की बात करें तो डेट यहाँ पे कंपनी का जीरो है, ऑलमोस्ट जीरो, और रिजर्व वैसे बहुत ज़्यादा कम है, तो रिजर्व बढ़ाने की जरूरत है। ऑल्दो रिजर्व यहाँ पे डेट नहीं है, लेकिन फिर भी रिजर्व कंपनी को रखना चाहिए। अब यहाँ पे देखा जाए कंपनी की सेल्स, तो यहाँ पे सेल्स देख सकते हो आप लोग कि एक पहले तो यहाँ पे 2016 से लेके 2019 तक की बात क्या ही करना, उसके बाद देखेंगे तो काफ़ी अच्छे तेजी से आप लोग देख सकते हो कि सेल्स के अंदर एक बढ़ावट देखने को मिल रही है। मार्जिन्स की बात की जाए तो मार्जिन्स कंपनी के बिजनेस के साथ साथ लगातार ग्रो कर रही है। कंपनी की नेट प्रॉफिट देखी जाए तो नेट प्रॉफिट भी ग्रो कर रही है। अब यहाँ पे आप लोग अगर नीचे आओ शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में, तो प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे बहुत ज़्यादा पहले की अवेलेबल तो नहीं है, सितंबर और दिसंबर क्वार्टर की है। तो उस बेसिस पे आप लोग देख सकते हो कि प्रमोटर्स की होल्डिंग चेंज नहीं हुई, बट FIs के अंदर एक थोड़ी सी मिनिमम एंट्री हुई है यहाँ पे। बाकी पब्लिक की होल्डिंग 1% से कम हुई है। चार्ट्स पे आते हैं, देखो छोटी कंपनी है तो रिस्क हमेशा बना रहता है। छोटी कंपनीज का रिस्क ये रहता है कि मान लो कि अभी अभी कंपनी आई है मार्केट के अंदर, तो कंपनी जब आती है मार्केट के अंदर, जब अपना प्रोडक्ट्स वो इंट्रोड्यूस कर रही होती है, तो कभी कभी उस इंट्रोडक्शन में भी आप लोगों को लगता है कि कंपनी की सेल्स लगातार बढ़ रही है, लेकिन एक्चुअली में अगर उसके ऑर्डर रिपीट नहीं करेंगे तो वो सेल्स के नंबर धीमे धीमे कम हो जाएगा। अगर आप लोग ये चीज़ समझ गए तो कंपनी से कई बार आप लोग बच जाओगे। जो जैसे वक्रांगी नाम सुना होगा आपने, एक समय पे उनकी सेल्स लगातार बढ़ रही थी, लेकिन वो टेस्टिंग पीरियड के अंदर था। उसके बाद ऑटोमेटिकली जब लोग को उसका सर्विस पसंद नहीं आई तो ऑटोमेटिकली उसका शेयर अपने आप गिर गया।
तो अभी फिलहाल IT की देखी जाए तो IT sector भी थोड़ा सा हम कहेंगे कि खतरे से बाहर नहीं आया है, क्योंकि यहाँ पे अभी फिलहाल अगर यूरोप और अमेरिका की बात की जाए तो वहाँ पे सिचुएशन अच्छी नहीं है। रोज़ रोज़ वहाँ पे बैंक्स घेरे जा रहे हैं और मतलब कोलैप्स हो जा रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि अभी भी क्रेडिट सुइस जैसे बैंक के अंदर भी अभी कोलैप्स आने के चांसेस हैं। तो अगर वैसा होता है तो उनकी इकॉनमी अच्छा परफॉर्म नहीं करेगी, तो इकॉनमी अच्छा उनकी परफॉर्म नहीं करेगी तो वो जो सर्विसेज हम लोग से लेते हैं IT services, वो भी लेना थोड़ा सा कम हो जाएगा। ऑल्दो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा तुरंत इफेक्ट करती नहीं है, लेकिन अगर लास्टिंग मतलब पीरियड में रह गया ये चीज़ें रिसेशन वगैरह, तब जाके धीमे धीमे इफेक्ट करने लगती है। तो वो जो खास करके नई IT companies हैं उनके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम वाली बात हो सकती है। फिलहाल अभी अगर हमने चार्ट पैटर्न पे देखा जाए तो चार्ट पैटर्न पे कंपनी यहाँ पे देखोगे तो एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न बना रही है, एक कॉन्ट्रैक्शन पैटर्न है जिसके अंदर बुल्स और बेयर लगातार कोशिश कर रहे होते हैं कि उनके डायरेक्शन में स्टॉक चला जाए। यहाँ पे देखेंगे तो हर लेवल पे यहाँ पे बुल्स ट्राई कर रहे हैं नीचे भेजने की, और यहाँ से बुल्स हर बार इसको यहाँ पे प्रोटेक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे फिलहाल अभी देखा जाए तो इसको आप लोग ट्रेड ऐसे करोगे कि ये नीचे वाली ट्रेंड लाइन टूट जाती है तो यहाँ पे खरीदने की कोई जरूरत नहीं, फिर इग्नोर कर दो आप लोग। लेकिन अगर इन वाले लेवल से कंपनी ब्रेक करके ऊपर चली जाती है फिर यहाँ से आप लोग बाय कर सकते हो। पहले तो स्विंग ट्रेड वालों के लिए बता दें, टारगेट आपका होगा यहाँ से लो के इसको ऊपर प्रोजेक्ट कर लो तो टारगेट आपके मिल सकते हैं यहाँ पे कुछ 560 वाले लेवल्स के। तो ये सिर्फ हम आपको टेक्निकल बेसिस पे बता रहे हैं। अगर ये वाले यहाँ से breakout मिल जाता है तो आपको 540 का ले लो या 5 इतने 20% का टारगेट आप लोग ईजिली ले सकते हो। जिनको लंबे समय के लिए रखना है वो लंबे समय के लिए भी रख सकते हैं। कंपनी की ग्रोथ जिस हिसाब से है उनको 2-3 साल के अंदर एक अच्छा रिजल्ट आप लोग को अपने पोर्टफोलियो में देखने के लिए मिल सकता है। तो ज़्यादा परेशान होने की बात नहीं है, लेकिन आप लोग को ट्रैक करना पड़ेगा क्वार्टर ऑन क्वार्टर, और थोड़ा बहुत कंपनी को भी देखना पड़ेगा जो उनके क्लाइंट्स हैं वो रिपीटेटिव आ रहे हैं या हर बार नए नए क्लाइंट्स मिल रहे हैं कंपनी को। अगर नए नए क्लाइंट्स मिल रहे हैं, रीऑर्डरिंग नहीं हो रही है बिजनेस की, बिजनेस के सर्विसेज की, तो मतलब बहुत समय तक रखने का कोई फायदा नहीं है। अगर रिपीटेटिव बिजनेस सेम बिजनेस इनसे सर्विस बार बार अवेल कर रहे हैं, उस केस के अंदर आप इसको थोड़े लंबे समय के लिए रख सकते हैं, फिर 4-5 साल के लिए एक्सटेंड भी कर सकते हैं। अब 20 साल वाले थोड़ा सा मतलब डर, मतलब 20 साल वालों से डर लगता है। 20 साल में सिनेरियो बहुत ज़्यादा चेंजेस हो जाते हैं, तो 20 साल का रखने का कोई फ़ायदा नहीं है। 10-20 साल में मतलब बहुत तेज़ी से डायनामिक सिचुएशन हो चुकी है अभी यहाँ पे दुनिया की, तो हर 5-6 साल में चेंजेस आते हैं, तो उसी हिसाब से कंपनी को चेंजेस भी करने पड़ते हैं। तो इतने लंबे होराइजन के लिए तो नहीं बता सकते हैं, मैक्सिमम 3-4 साल अगर हम अभी हैं तो यहाँ पे बता सकते हैं। फिलहाल के लिए चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाले नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेव रखना। Okay bye.